छात्रों नमस्कार। Ranjit Poonia S B R M government college Nagaur. छात्रों, आज हम मध्यकालीन भारत के एक महान इतिहासकार अमीर खुसरो के बारे में पढ़ेंगे। अमीर खुसरो मध्यकालीन भारत का एक इतिहासकार ही नहीं, एक महान फारसी कवि भी था। उस समय के जितने भी फारसी कवि थे उनमें अमीर खुसरो सर्वश्रेष्ठ था। उसने अनेक महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखे और फारसी में कविताओं की रचना की। तो आज हम अमीर खुसरो के जीवन पर प्रकाश डालेंगे। छात्रों, मध्यकालीन ऐतिहासिक लेखकों में अमीर खुसरो का नाम उल्लेखनीय है। हालांकि वे सही रूप में इतिहासकार नहीं थे। उनका जन्म बारह सौ तिरपन में उत्तर प्रदेश के एटा जिले के पटियाली में एक तुर्क अमीर के यहाँ हुआ था। उसका पूरा नाम अबुल हसन यामीनुद्दीन खुसरो था। उसके पिता का नाम अमीर सैफुद्दीन महमूद था। सैफुद्दीन सुल्तान इल्तुतमिश तथा उसके उत्तराधिकारियों के शासनकाल में उच्च पदों पर आसीन रह चुका था तथा स्वयं खुसरो को छह सुल्तानों के अंतर्गत सेवा करने का अवसर मिला था। आरंभ में वे बलबन के ज्येष्ठ पुत्र मोहम्मद शाह के साथ रहे। मंगोलों का सामना करते समय जब महमूद शाह युद्ध में काम आ गया तो वे मंगोलों द्वारा बंदी बना लिए गए, परंतु वे किसी प्रकार निकल भागे और बलबन के दरबार में आ गए। कैकुबाद के शासनकाल में वे अमीर हातिम खां की सेवा में रहे। इसके उपरांत वे जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक शाह तथा गयासुद्दीन तुगलक की सेवा में रहे। इस प्रकार अपने जीवन का पर्याप्त काल दिल्ली के सुल्तानों के संपर्क में व्यतीत किया। आपकी माता बलबन के एक उच्चाधिकारी की पुत्री थी, अतः इन सुल्तानों के शासनकाल की घटनाओं का सजीव व सत्य वर्णन करने में उन्हें कोई कठिनाई नहीं हुई। परंतु प्रारंभ में उन्होंने इतिहास लेखन की ओर ध्यान नहीं दिया। बारह सौ नब्बे से तेरह सौ पच्चीस तक वे राजकवि के पद पर आसीन रहे।
आपकी गिनती उस काल के श्रेष्ठ कवियों में होती है। आठ वर्ष की उम्र से ही आपने कविता करना आरंभ कर दिया था, अतः आपकी कविताएँ भी ऐतिहासिक आधार पर रची गई थी। इन्होंने कई रागों का भी <clears throat> आविष्कार किया, जिनमें ऐमान, गोरा, सनम आदि प्रमुख थी। तबला और सितार को बनाने में भी इनकी मुख्य भूमिका थी। तबला व सितार को इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। ऐतिहासिक सामग्री प्रस्तुत करने वाली रचनाओं में हम उनके निम्नलिखित ग्रंथ ले सकते हैं। पहला, किरानुस सदाइन। यह ऐतिहासिक, यह रचना ऐतिहासिक विषय को लेकर की गई है। इसकी रचना बारह सौ नवासी ईस्वी में की गई थी। इसमें बुगरा खां और उसके बेटे कैकुबाद के मिलने का वर्णन है। इसमें दिल्ली, उसकी इमारतों, शाही दरबार, अमीरों तथा अन्य उच्चाधिकारियों के सामाजिक जीवन का सजीव चित्रण प्रस्तुत किया गया है। यह उनकी प्रथम कविता थी। इसमें इन्होंने दिल्ली शहर की दशा, उसके मुख्य भवन, किलोखरी के राजभवन का निर्माण आदि पर प्रकाश डाला है। इसके अलावा उन्होंने बुगरा खां तथा कैकुबाद के चरित्र पर भी पर्याप्त प्रकाश डाला है। इस रचना के माध्यम से उन्होंने मंगोलों के क्रूर कृत्यों पर भी प्रकाश डाला है। उनके आक्रमणों का वर्णन भी इसमें मिलता है। छात्रों, दूसरी पुस्तक है मिफ्ता उल फुतूह। अमीर खुसरो ने इसकी रचना बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में की। इस ग्रंथ में आपने जलालुद्दीन के सैनिक अभियानों, मलिक छज्जू के विद्रोह तथा उसके दमन का वर्णन किया है। इसके अलावा इसमें रणथंबोर पर सुल्तान की चढ़ाई और जैन की विजय पर विचार किया गया है। यह उसके तीसरे दीवान काव्य ग्रंथ बुशरतल कमाल का ही एक भाग है। खुसरो ने यह कविता बड़ी ही साधारण शैली में लिखी है और इसमें जो कुछ लिखा है वह बड़ी सावधानी से ऐतिहासिक दृष्टिकोण से लिखा है। तीसरा ग्रंथ है खजाइनुल फतूह। इसी ग्रंथ को तारीख अलाई के नाम से भी जाना जाता है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी के शासन के पंद्रह वर्षों का चाटुकारितापूर्ण विवरण दिया गया है। हालाँकि अमीर खुसरो का यह ग्रंथ भी साहित्यिक ही है, तथापि उसका ऐतिहासिक दृष्टि से भी महत्व कम नहीं है।
अलाउद्दीन के समकालीन घटनाओं की जानकारी इसी से प्राप्त होती है। खुसरो के इस ग्रंथ में सुल्तान की गुजरात, मालवा तथा वारंगल विजयों का विशद वर्णन किया गया है। कई सैनिक अभियानों में अमीर खुसरो स्वयं गया था, अतः उनका वर्णन प्रत्यक्षदर्शी है। उसका यह वर्णन सामरिक दृष्टि से तो उत्तम बना ही है तथा साथ में खुसरो ने इन स्थानों का भौगोलिक वर्णन भी प्रस्तुत किया है। अलाउद्दीन खिलजी की विजयों के विषय में जानकारी प्राप्त करने का यह सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यह ग्रंथ गद्य में रचित होते हुए भी अलंकारिक भाषा में लिखा गया है। इसमें भी सुल्तान द्वारा निर्मित भवनों का उल्लेख है। इसके अलावा अलाउद्दीन ने जो आर्थिक सुधार किए थे उनका उल्लेख भी इस रचना में उपलब्ध है। परंतु खुसरो का वर्णन भी मिनहाजुद्दीन सिराज की भांति निष्पक्ष नहीं है। उसमें भी अपने स्वामी अलाउद्दीन के गुणों का विशद वर्णन किया है। उसकी निर्बलता तथा उसे अवगुणों पर खुसरो ने प्रकाश नहीं डाला है। उसने सुल्तान की परेशानियों का वर्णन नहीं किया है। अपने इस ग्रंथ में अलाउद्दीन के राज्यारोहण का तो उल्लेख किया है, पर जलालुद्दीन के वध का उल्लेख नहीं किया है। चौथा ग्रंथ है आशिका। यह भी खुसरो की एक रचना है। इसमें उसने गुजरात नरेश की पुत्री देवल रानी और अलाउद्दीन के पुत्र खिज्र खां के प्रेम कथा का वर्णन किया है। आरंभ में खुसरो ने इसे देवल देवी तथा खिज्र खां के विवाह का उल्लेख करके ही समाप्त कर दिया था, किंतु मुबारक शाह ने खिज्र खां के वध तथा अलाउद्दीन की बीमारी और मलिक काफूर के अत्याचारों का वर्णन बाद में गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में लिखकर जोड़ दिया था। इसके साथ ही इसमें गुजरात व मालवा विजय का भी वर्णन मिलता है। इसकी रचना 1316 ईस्वी में मानी जाती है। इसमें खुसरो ने यह भी बताया है कि वह मंगोलों द्वारा किस प्रकार बंदी बनाया गया। इस वर्णन के अलावा इस ग्रंथ में भारत के विभिन्न स्थानों की स्थलाकृति, टोपोग्राफी, भौगोलिक स्थिति का भी वर्णन किया है। इसके अलावा इस ग्रंथ में अनेक तत्कालीन ऐसी घटनाएँ उपलब्ध हैं जो अन्य ग्रंथों में नहीं मिलती है। उस समय के उच्च वर्ग की सामाजिक व्यवस्था का भी इस ग्रंथ में अच्छा वर्णन मिलता है। पांचवा तुगलकनामा। इस ग्रंथ में खुसरो ने अपने स्वामी गयासुद्दीन तुगलक की खुसरो के विरुद्ध विजय का वर्णन किया है। इस ग्रंथ को कवि ने धार्मिक आवरण से आवृत कर दिया है। गयासुद्दीन को सात्विक गुणों का प्रतीक बताते हुए उसे असत तत्वों के विरुद्ध संघर्ष करते हुए बताया गया है। खुसरो के वर्णन करने, अमीर खुसरो के वर्णन करने की विशेषता यह रही है कि उन्होंने तिथियों का उल्लेख सही क्रम से किया है। उनका तिथि क्रम बर्नी द्वारा उल्लेखित तिथि क्रमों से अधिक विश्वसनीय है। इसके अलावा आपने तत्कालीन सामाजिक परिस्थितियों का अच्छा प्रकाश डाला है, जबकि अन्य तत्कालीन लेखक इसके प्रति उदासीन रहे हैं। अन्य लेखकों की भांति आपने अपनी रचनाओं में राज दरबारों में होने वाले संगीत, नृत्य व अन्य मनोरंजन के साधनों पर भी प्रकाश डालने का कष्ट नहीं किया है। छठा, नफाजत उल उन्स। इस ग्रंथ के अनुसार अमीर खुसरो निन्यानवे रचनाओं के रचयिता माने जाते हैं, परंतु डॉक्टर वाहिद मिर्जा का कहना है खुसरो ने इतनी रचनाएं नहीं रची थी, परंतु इसमें कोई संदेह नहीं है कि वह एक लोकप्रिय कवि था और पद्य में उसने अनेक रचनाएं रची जो ऐतिहासिक महत्व की भी बन गई थी। इस ग्रंथ की रचना उन्होंने बारह सौ इक्यानवे की थी। इस ग्रंथ में जलालुद्दीन के राज्याभिषेक तथा छज्जू खां के विद्रोह का वर्णन मिलता है। सातवां ग्रंथ है नूह सिपेहर, जिसका हिंदी में अर्थ है नौ सितारे। इस ग्रंथ में मुबारक शाह खिलजी के इतिहास और अभियानों का वर्णन है। पुस्तक के एक अध्याय में भारतवर्ष के साहित्य और संस्कृत पर प्रकाश डाला गया है। 1325 में अमीर खुसरो का निधन हो गया और उसकी इच्छा अनुसार उसको उसके गुरु निजामुद्दीन औलिया की दरगाह में निजामुद्दीन औलिया के कदमों की तरफ गाड़ा गया। तो ये था आज का <clears throat> टॉपिक अमीर खुसरो। ये टॉपिक कई बार विश्वविद्यालय की परीक्षाओं और अन्य परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। Thank you, धन्यवाद।